असलाम लेकूम वेलकम टू माय योट्यूब चैनल आज हम बनाने वाले हैं मतन कोफता करी जो की बेहर टेस्टी और इजी रेसिपी है तो चले हम अपनी रेसिपी के लिए जो इंग्रीडियंट्स चाहिए कोफते के लिए वो देख लेते हैं जिसके लिए हमें चाहिए होगा ahh kc कीवा 100g भुने चने यहां और करके लिए 3-4 अनियन को चौक करके प्राइë करके ले लिए हाफ लिए और राय मसालें खसकस हल्ती पैवंडर मिड्श पाउडर गराममसाला पावडर हाफ तेस पून सेख ग्रीज चलीज को चौक करके ले लिया है और ग्रीन कोरियांडर कुछ बारिक बारिक चॉप करके ले लिया है तो अब हम मिक्सर के जार में चैनी को डालेंगे और इसमें हम एट करेंगे खस-खस अनियन और जिंजर और इसका हम एक फाइन पाउडर बना लेंगे आप देख सकते हैं इसका पाउडर बन गया है और हम इसको कीमे में मिक्स कर देंगे अच्छे से हाथों के हेल्प से इसमें हम इसको मिक्स कर देंगे और इसमें हम अपने बाकी के मसाले भी आइड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह हमने हल्दी पाउडर एट कर दिया रैड चिली पाउडर एट कर दिया सॉल्ट एट कर दिया गरम मसाला भी एट कर चुके हैं और यह गुरीन चिली हमने एट कर दिया हरा भी पाउड चौने और यह हohl किसा दिया हो अब रदनी इच कर रहा है कि इसको अच्छे से मिक्स करके तकि मसालिया आपस में अच्छे से मिल जाएं आइसको हम बहुत यह ईच्छे करेंगे और और फिर इसके हम राउंड राउंड कोफते बना लेंगे एक दम गूर गूर एक दम चिकनी कोफते बनते हैं तो वह बहुत अच्छे लगते हैं देखने में भी और खाने में भी पढ़ते नहीं है तो चले हमारा ये कोफते का मिक्षर तयार हो गया है कोफते की लिए बाल्स तैयार कर देते हैं चले यह तैयार करते हैं कि आप देख सकते हैं कितना गोल हमने तैयार किया है ऐसे भागी के कुफ्ते भी रेडी कर लेंगे कि बहुत ही टेस्टी रेसिपी आए सब को बहुत ही घर में पसंद आती है मेरे घर में सब बहुत पसंद करते हैं, आप देख सकते हैं, हमारे कोफते बनके तयार हैं, अब हमें ग्रेवी के लिए जो मसाला चाहिए, वो ये हैं अनियन का पेस्ट, दसन अधरक का पेस्ट, कॉरिएंडर पै।र हल्दी पाउडर, तैमरिक पाउडर, ग्रीन कॉरिएंड कोफ्ते के लिए नहीं पिए टाग थे कि हम पहले को बैप अपर करके रख लेंगे में जल खरम कोफ्ते में और को जाएगा तो पुल थे से रख लेंगे आप देख सकते हैं हमें कुछ कोफते तरीके से फ्राइब करने द्यादा ओवर लोड नी करने नहीं तो यह भिखर भी सकता है अगर आप चनी का पाउडर नहीं भुणे चनी का तो आप भूंसके भीस कर सकते हैं तो अगर भुणे चनी यूज करेंगे तो इसका टेस्ट और अच्छा आता है कि आप देख सकते हैं कोफते का कलर चेंज हो रहा है ऐसी हम इसको शालो फ्राइ कर लेंगे कुफते हमारे फ्राई हो गए हैं सारे अब देख सकते हैं अब हम इसमें ऑईल लेंगे पैन में थ्रीट बड़े चमच ओईल हमारा गरम हो रहा है इसमें हम मेथी दाना दालचीनी का टुकड़ा और तेज पत्ता डाल देंगे इसको क्रैका लोने देंगे और फिर हम इसमें अपना जो हमने पेस्ट तयार किया है जिंजर गार्लिक का हम वह एट कर देंगे यहां पर हम दो टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट ले रहे हैं इसको हम सॉटे कर लेंगे एक दो मिनट तक ताकि इसकी जो रॉइस्मेल है वो निकल जाए फिर हम इसमें प्यास को एट कर देंगे जो हमने प्यास का पेस्ट बनाया था दो मीडियम साइज की प्यास हमने यहां पर ली थी अंग आ अदिमा से और में इसमें अपना दनिया पाउडर एट करदिया है जिक्स टेपल स्पून दनिया पाउडर आ पर लिया था अब इसमें बागी के मसाले भी एड़ कर देंगे हल्दी पाउडर और इसको मिक्स करते जाएंगे रेड़ चिली पाउडर भी एड़ कर देंगे और हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे बहुत थोड़ा सा इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाला लगे नहीं नीचे और आप अपना भुन जाए तो मसाला भुनने देते हैं इसको अच्छे तरीके से भुने ताकि इसकी कच्छा पन निकल जाए एक काटोरी हमने इसमें पानी डाला है आप देख सकते हैं मारा मसाला कितना अच्छी तरीके से भुन गया है इसका कलर कितना ही घुपसूरत आया है देख सकते हैं सारा रोगन इसमें से सेपरेट हो चुका है अब हम इसमें एक एक करके सारे कोफते आइट कर देंगे अराम अराम से कोफते डालें ताकि तूटे नहीं वैसे हमने फ्राइब कर लिया है तो यह तूटेंगे नहीं अब हम इसको लिट से कवर करके 10 मिट तक के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे अब देख सकते हैं हमारे कोफते पके तैयार हैं यह देखने में कितने ही लजीज लग रहे हैं तुखाने में कितने लजीज होंगे तो बस हम इसमें स्वल मशार दाल दिया है और थोड़ा धनिया है ड fire अपर अज़िंग के लिए और अब गरम गरम सर्फ करेंगे रोटी के साथ, प्राथे के साथ जिसके साथ आप खाना चाहें राइस के साथ तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राय करें बहुत ही अच्छी लगती है और कॉमेंट सेक्शन में अपना फीडबेक देना ना भूले थैंक यू सो मच वर वाचिंग मैं चैनल